कोरोना वाइरस की महामारी के इस कष्टदाई समय में लोगों के मन में बहुत सारे सवाल उठ रहे हैं, जिन में से एक महत्वपुण प्रश्ण का इस वीडियो में ज्योतिशिय द्रश्टी से उत्तर देने जा रहा होई। प्रश्ण है, इस भयंकर महामारी के दौर में हमारी रक्षा करने वाले और हमारी सेवा करने वाले डॉक्टर्स, नर्सेस और पुलिस वालों के उपर कुछ लोग हमले क्यों कर रहे हैं। क्या इसका भी कोई जियोतिशिय कारण है? इसको कैसे रोका जाए? इस प्रश्ण का उत्तर देने के लिए अपने स्वतंत्र भारत देश की जन्मकुंडली और वर्तमान समय की गोचर कुंडली यहां आपके समक्स प्रस्तुत कर रहा हो। और शनी के साथ शनी की खुद की राश्री में बैठा है। जियोतिश में शनी को प्रजा का नैसरगिक कारक माना गया है तथा मंगल को आक्रोश, आक्रमन और क्रोध का कारक माना गया है। इस प्रकार उच्च के मंगल और शनी की यूति के कारण ऐसे महामारी के दौर में लोग बहुती आक्रोश और क्रोध के वशिबूत हो रहे हैं. अपने भारत देश की कुंडली में मकर राशी नवम भाव में है और वहां से उच्च के मंगल की अश्टम मारक द्रश्टी चतुर्थ स्थान पर सिह राशी पर पढ़ रही है. देश की कुंडली में चतुर्थ स्थान देश के रक्षकों का प्रतिने धित्व करता है और सिह राशी डॉक्टर्स वो नर्सिस का प्रतिने धित्व करती है. इसलिए उच्च के मंगल और शनी की यूती के कारण प्रजा में उत्पन्न आक्रोश का भोग बन रहे हैं समझ और विवेक प्रदान करने वाला गुरू ग्रह अभी अपनी नीच राशी मकर में गोचर कर रहा है. इतना ही नहीं, गुरू ग्रह अभी मकर राशी में केवल दो डिग्री पर है, इसलिए ज्योतिश्रिय भाशा में वह मृत अवस्था में हैं. इसलिए जिन लोगों क अपनी जन्मकुंडली में गुरू ग्रह शक्तिशाली नहीं है, वैसे अनेक लोग अपना विवेक खोकर अपने ही रक्षकों पर हमला कर रहे हैं. अब इसका समधान या उपाई क्या हो सकता है, इस पर बात करते हैं. इसके लिए सबसे पहले मंगल को शान्त करना अवर्श करना है, लोकडाउन के सरकारी नियमों का संपूर्ण पालन करना है, हम सबको अपने घर में ही बैठकर विशेश मंगलवार और शनिवार के दिन अपने देश के सिपाहियों और पुलिस कर्मियों के गुणगान करने वाले गीत सुनने चाहिए या गाने चाहिए, और अपन विस्तार के कुछ गिने चुने प्रतिनिध्यों के द्वारा पुलिस कर्मियों को लाल वस्त्र और मिठाय का दान करना चाहिए, तथा उनका सनमान करना चाहिए, मंगल ग्रह तीन मई तक मकर राश्री में रहेगा, चार मई को वह कुम्भ राश्री में प्रवेश करेगा, तब तक उप्रोक्त उपाई अवश्य करते रहना चाहिए। दुसरा उपाई है विवेक शक्ती बढ़ाने वाले गुरु को मजबूत करने का। जियोतिश में गुरु ग्रह को जीवन का कारक माना गया है। इसलिए इस महामारी के दौर में अपने जीवन की परवा किये बिना हम सब के प्राणों की रक्षा करने वाले डॉक्टर्स और नर्सिस को तथा बुजुर्ग लोगों को सच्चे गुरु मान कर विशेश रुप से गुरुवार के दिन उन्हें पीले वस्त्रों का वा पीली म का दान करना चाहिए साथ ही किसी मंदिर में लगातार 8 दिनों तक हल्दी का दान भी करना चाहिए ध्यान रहे इसके लिए हमें घर से बाहर नहीं निकलना है, लोकडाउन के सरकारी नियमों का संपूर्ण पालन करना है, हम सब को अपने घर में ही बैठ कर अपने विस्तार क कुछ गिने चुने प्रतिनिध्यों के द्वारा यह दान कर्म करवाना चाहिए। तीसरा उपाई है असंतोष पैदा करने वाले केतु के लिए। इसके लिए हमें कुट्तों को और गाय को खाना खिलाना चाहिए तथा अनाथ बच्चों को मिठाई खिलानी चाहिए। मेरे इ इस वीडियो के प्रती आपका feedback कॉमेंट्स के माध्यम से अवश्य प्रदान करें और इस वीडियो को forward करें तथा चैनल को भी अवश्य सब्सक्राइब करें. धन्यवाद.